आपको यहां पर अप्लिकेशन फॉर्म वर्क ऐसे फिल करने होती है यह सारी प्रोसेस को आपको इस वीडियो में बताने वाला है आपको अपने ब्राउजर में गुगल डॉट को अपने टाइप कर दिने होगी जी आई पीटी टू आई एस पर जी आई पीए ओके एंड गूगल सर्च सर्च कर रहा है और फॉल फॉल फॉर्म दिख जाता है इसका ओके यहाँ पर स्क्रोल डाउन कर रहा है अप्लिकेशन फॉर्म आपकी रिलीज कर दिग यहाँ पर लिखा गया है स्टेट सिटी इंट्रस्टेट कूर्स बतानी होती है कौन सा कूर्स में इंट्रस्ट रखते हैं हाई इस्ट कॉलिफिकेशन अब तक कि आपकी क्या वह बताने के बाद आपको सथे तक क्लिक कर दिनी हो जिससे यह होगा कि आपके scratching keada कते सक देट करने के बाद को यहाँ पर फुल नें यूजर नें इमेल डी पासवड कर करेंगे यह field करने के बाद आपको sign up पर click करना होता है क्योंकि आपको create करना होगा registrations candidates ठेक है आपको यहाँ पर create कीजेगा तो user name जब भी रखना होगा रख सकता है यहाँ पर password ठेक है यह सब field करने के बाद आपको अपने email में जाना OTP आएगा OTP वहाँ से email ID में आपको OTP send कर दिया जाता है फिर वहाँ से आप OTP देखें कि क्या है verification okay verification code होता है तो वो code यहाँ पर देखके type करना होता फिर उसके बाद जैसे आप verify करते तो यहाँ पर आपको signing का option आता है जहाँ पर आपको username आपको पता होना चीए अब login करने के बाद please click on apply button to create a new form तो यहाँ पर जैसे की BSC Economic के लिए MSC Programs के लिए MA के लिए जिस किसी भी के लिए करना चाहते है आप यहाँ पर apply पर click करेंगे और यहाँ पर आपको देखने का मिलता है आपका Institute of Political Economics 1st dollar personal information 2nd qualification 3rd documents for declaration payment 6th download center preference तो यहाँ पर select examination center तो यहाँ पर select कर लेनी होगी जहाँ पर भी आप चाहते हैं select कर सकते हैं simply आपके पर depend करता है यह state यह city है उस state में कौन सी city में देना चाहते है personal details में आपका first name, middle name, last name होगा आपका voter ID, alternate email, address होगा alternate mobile number होगा please select army और yes यहाँ पर answer देना होता है select your gender select करनी होगी mail याप email, mobile number क्या आपका सब कुछ है आपर करने के बाद अगर आप physically handicapped हैं अगर नहीं है तो यहाँ पर click करने हैं तो हैं बता सकते है PWD ठीक है आप यह सारे चीज़े feel करने के बाद आप देख सकते हैं यह सारे चीज़े category last में यहाँ पर SCST general है तो general पताने के बाद do you belong do you belong to minority category से belong करते हैं क्या ठीक है yes यह से उन्हें बाइन सकते देंगे और special यह डिफिरिस्ट यह होता है बारपार next यहाँ पर specified reason यहाँ पर देना होता है parents income बतानी होती है yearly कितना कमा लेते है please select domestic certificate select करने होती है कौन से state का है यहाँ पर आपको बतानी होती है nationality और vacancies अच्छा vaccination status बतानी होती है fully vaccinated second dose आपको address यहाँ पर feel करनी है आपकी address क्या है city क्या है district क्या है कौन से district में रहते है आप state बताएंगे पिन कोड नबर बताएंगे अगर आपका address एक एडरेस है same address है तो आप यहाँ पर tick करेंगे is your address permanently same permanently same as your communication address तो अगर आपका address same है तो address same है उसके लिए आपको यहाँ पर tick करते हैंगे दूसरा भी आपके पास address है कोई और address है तो आप यहाँ पर फिल करेंगे अपना पर्मनेट अड्रेस इस्टिक स्टेट पिन कोड नमबर यह सारी डिटल्स फिल करेंगे पाद आपको save and continue पर क्लिक करनी होती है तो आपको यहाँ पर अपना personal information में सारी डिटल्स फिल करनी होती है ठीक है मैंने यहाँ पर सारी डिटल्स फिल कर ली रास में आप पिन करते हैं तो qualification address डिटल्स पर आगे हैं जहाँ पर आपको इस result declared तो यहाँ पर बतानी होते है yes अगर हो गया है तो अगर हो गया है तो यह बताना है तो इसके बाद आपको name of the board का नाम बताना होता है medium of instructions बतानी होती है मन्त कौन से मन्त में पास January, March, March जो भी passing year बताना होता है यहाँ पर passing year में देख सकते हैं आपर सब बताने के बाद आपको save and continue पर करना है documents में आपर आपको files तो jpg format में आपका photo होना चाहिए यहाँ पर select करने आपकी file and upload करने signature में भी same address proof PDF में चाहिए सब यह jpg में चाहिए और यह PDF में चाहिए और यह PDF में चाहिए payment option पर आने के बाद आपको payment करने होगी payment online mode से कर देंगे debit card internet banking यूज़ करके फिर download आजाएग application form वास अपना application form को download कर सकते हैं यह process आपके सब भी details तो doubt होता है तो definitely comment कर सकते हैं description box में link को मैंने दे दिया हुआ clicker कर check किजएगा thank you so much for watching my video thank you